नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 3 सितंबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना के लिए इस दिन तक करे आवेदन। पॉलिटेक्निक कॉलेजों में दाखिला नहीं ले सके स्टूडेंट्स के पास एक और मौका। Jal Jeevan Hariyali Yojana में मदद करेगा नाबार्ड। केंद्र सरकार ने की वन नेशन वन इलेक्शन समिति की अधिसूचना जारी। ATM card धारक उठा सकेंगे 1 से 10 लाख रुपए तक दुर्घटना बीमा का लाभ। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राष्ट्रीय बीज निगम लिमिटेड में 89 पदों पर भर्ती। भारत सरकार की मिनी रत्न कंपनियों में से एक राष्ट्रीय बीज निगम लिमिटेड ने लीगल और विजिलेंस डिपार्टमेंट में जूनियर ऑफिसर के पदों तथा मार्केटिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट व मैनेजमेंट्री के पदों एवं agriculture, marketing, quality control, stenographer और असिस्टेंट स्टोर्स डिपार्टमेंट में ट्रेनिंग के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया है। कंपनी द्वारा जारी विज्ञापन के अनुसार कुल 89 पदों पर भर्ती की जानी है। ऐसे में जो उम्मीदवार एनएससीएल द्वारा विज्ञप्ति जूनियर ऑफिसर या ट्रेनी के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे कंपनी की आधिकारिक website I N D I A S E E D S dot com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में छात्र जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना के लिए इस दिन तक करे आवेदन। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना अंतर्गत मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना के तहत राज्य के अंगीभूत एवं सरकार से मान्यता प्राप्त संबद्ध डिग्री महाविद्यालयों, तकनीकी संस्थानों से स्नातक उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्राओं को प्रोत्साहन भत्ता के रूप में एक मुश्त पचास हजार रुपए दिए जाते हैं। ऐसे में अगर आप भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए Medha soft dot B I H dot N I C dot in slash M K U Y स्नातक 2021 पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के लिए वही छात्रा आवेदन कर सकती हैं जो 1 अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2023 के बीच स्नातक पास की हो। आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं से जुड़ी किसी प्रकार की तकनीकी सहायता के लिए नौ पाँच तीन चार पाँच चार सात शून्य नौ आठ या आठ नौ आठ छह दो नौ चार दो पाँच छह पर संपर्क किया जा सकता है। बिहारी बर्थडे में आज हम बात करेंगे KK Goswami के बारे में। KK Goswami का जन्म आज ही के दिन 1973 में हुआ था। यह एक भारतीय टेलीविजन और फिल्म अभिनेता हैं जो भारतीय टीवी धारावाहिकों, हिंदी, गुजराती, मराठी, बंगाली, भोजपुरी फिल्मों और धारावाहिकों में दिखाई देते हैं। 27 साल से अधिक के ऑन स्क्रीन करियर में गोस्वामी को स्टार परिवार अवार्ड, जी रिश्ते और कई अन्य सहित कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। वह फिल्मों और श्रृंखलाओं में 3 से अधिक पीढ़ियों के लिए सबसे मिलनसार प्रकृति अभिनेता हैं।
मध्यम वर्ग के व्यवसायी के बेटे से लेकर एक प्रसिद्ध अभिनेता तक गोस्वामी ने जूनियर जी में सहायक खलनायक के रूप में अपना करियर शुरू किया। उसके बाद विकराल गबराल में गबरू के एक प्रमुख भूमिका निभाई। गोस्वामी ने स्टार प्लस की 2001 की टीवी श्रृंखला में गबरू की भूमिका निभाना जारी रखा। बाद में गोस्वामी ने डाली शो शक्तिमान में खली बाली की भूमिका निभाई। 2000 के दशक में गिरावट की एक संक्षिप्त अवधि के बाद गोस्वामी ने 2005 में सब टीवी के गुटरगू में एक प्रमुख भूमिका निभाते हुए ग्रेटर स्टैंडम प्राप्त किया। आज मनाया जाएगा Bahula Ganesh Chauth. हिंदू समाज में भाद्रपद का महीना भगवान कृष्ण और श्री गणेश की विशेष पूजा के लिए जाना जाता है। इस महीने में कई छोटे बड़े व्रत त्योहार मनाए जाते हैं, जिनमें से आज Bahula Ganesh Chauth मनाया जा रहा है। ऐसे में इसको लेकर प्रसिद्ध कर्मकांडी आचार्य अमरेंद्र कुमार मिश्र उर्फ साहिब पंडित के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आज चतुर्थी तिथि रात्रि ग्यारह बजकर आठ मिनट तक है, इसलिए गणेश चौथ व्रत चंद्रोदय होने एवं तिथि समाप्ति होने के बीच किसी भी समय में चंद्रमा को अर्घ्य देने का काम पूरा कर ले। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भाद्रपद की शुरुआत 1 सितंबर से हो चुकी है, जो कि 29 सितंबर तक रहेगी। ऐसे में इस महीने जो पर्व हिंदुओं के लिए अति महत्वपूर्ण है, उनमें श्री कृष्ण जन्मोत्सव, विश्वकर्मा पूजा, तीज और अनंत चतुर्दशी शामिल है। ATM card धारक उठा सकेंगे 1 से 10 लाख रुपए तक दुर्घटना बीमा का लाभ। अगर सड़क दुर्घटना में किसी की मृत्यु हो गई है लेकिन उसके पास ATM card है तो उनके परिजन दुर्घटना बीमा क्लेम कर कार्ड की कैटेगरी के अनुसार लाभ उठा सकते हैं। इसको लेकर Bihar परिवहन संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस एटीएम बीमा कवरेज के बारे में सभी को जानकारी हो सके, इसके लिए बड़े पैमाने पर जागरूकता अभियान चलाया जाएगा, जिसके लिए जिला परिवहन अधिकारी की भी मदद ली जाएगी। बता दें कि इसके तहत दुर्घटना के साठ दिनों के अंदर दावा दस्तावेज प्रस्तुत करना होगा, जिसके बाद इन दावा और दस्तावेजों की जांच New India Insurance Company Limited द्वारा 10 कार्यालय दिनों में दावा राशि का भुगतान किया जाएगा। प्रावधान के तहत अगर किसी व्यक्ति को सरकारी या गैर सरकारी बैंक का एटीएम का उपयोग करते 45 दिन हो गए हैं तो वो कार्ड के साथ मिलने वाले इंश्योरेंस सेवन का हकदार हो जाएंगे। हालांकि अलग अलग बैंकों ने इसके लिए अलग अलग अवधि तय कर रखी है। दरअसल बैंक ग्राहकों को जब डेबिट या ATM कार्ड दिया जाता है तो उस पर दुर्घटना बीमा या असमय मौत पर फ्री इंश्योरेंस भी दिया जाता है। Bihar में तीन पहिया इलेक्ट्रिक वाहनों का बड़े पैमाने पर होगा उत्पादन। बहुत जल्दी Bihar में तीन पहिया इलेक्ट्रिक वाहन जैसे ई रिक्शा, ई एम्बुलेंस और ई फीस कार्ड का उत्पादन होने वाला है। दरअसल Bihar सरकार के ओर से बेगूसराय इंडस्ट्रियल एरिया में इसके लिए जमीन आवंटित कर दी गई है और साथ ही उद्योग विभाग की राज्य निवेश प्रोत्साहन परिषद के द्वारा इसकी मंजूरी भी दे दी गई है। बता दें कि इस नई इकाई में प्रतिवर्ष एक हजार तीन पहिया इलेक्ट्रिक वाहन का निर्माण किया जाएगा, जिसके बाद राज्य में प्रतिवर्ष डेढ़ हजार तीन पहिया इलेक्ट्रिक वाहन का उत्पादन होने लगेगा। मालूम हो कि बाहर से आने वाले ई रिक्शा की तुलना में Bihar में बनने वाली ई रिक्शा की कीमत कम होगी। बता दें कि वर्तमान में छोटे पैमाने पर ही बेगूसराय में ई रिक्शा का निर्माण किया जा रहा है, जिसकी क्षमता प्रतिवर्ष चार सौ ई रिक्शा है।
गरज के साथ तूफान और आकाशीय बिजली के दौरान ऐसे कड़े बचाव। Bihar सरकार के आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि गरज के साथ तूफान और आकाशीय बिजली के दौरान खुद के बचाव हेतु कुछ सावधानियां बरतनी जरूरी है, जिसके तहत यदि आप बाहर हैं और नजदीक कोई सुरक्षित स्थान नहीं है, तुरंत पहाड़ियों, पर्वत श्रेणी या चोटियों जैसे ऊंचे क्षेत्रों से दूर हो जाएं। इसके साथ ही तालाबों, झीलों और अन्य जल स्रोतों से तुरंत बाहर और दूर हो जाएं। जमीन पर सपाट न लेटे, पेड़ों के नीचे और विशेष रूप से पृथक पेड़ों के नीचे आश्रय न ले और फोन, बिजली, धातु की बार, पवन चक्कियों आदि से दूरी बनाए रखें। किसी भी आपातकालीन सहायता के लिए आपदा प्रबंधन विभाग के राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र पर संपर्क करें या हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य चार या शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य पाँच और टोल फ्री नंबर एक शून्य सात शून्य पर भी संपर्क किया जा सकता है। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे अमी स्थान के बारे में। कहा जाता है कि प्राचीन काल में दिघवारा रेलवे स्टेशन के पास दिगद्वार था और यह स्थान दिघवारा के नाम से जाना जाता था। यह स्थान छपरा से लगभग सैंतीस किलोमीटर पूर्व और दिघवारा से चार किलोमीटर पश्चिम में स्थित है। अमी में एक पुराना मंदिर है जिसे अम्बा अस्त के नाम से जाना जाता है। मंदिर के पास एक बगीचा और एक गहरा चौड़ा कुआं है जिसमें पानी पूरे साल रहता है और यह कभी नहीं सूखता। दूर से आस्तिक इस यज्ञ कुंड पर उसकी स्मृति में स्थापित भेंट करने के लिए आते हैं। दूर दूर से विश्वासी अप्रैल और अक्टूबर के नवरात्र में भेंट अर्पित करने आते हैं। लाखों लोगों द्वारा यहां चढ़ाया जाने वाला पानी कुंड में गायब हो जाता है। पितृपक्ष मेला में Pind Daan को ले स्पेशल पैकेज टूर। विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत 28 सितंबर से हो रही है, जो कि 14 अक्टूबर तक चलेगी। ऐसे में इसको लेकर Bihar राज्य पर्यटन निगम विकास के द्वारा स्पेशल टूर पैकेज तैयार किए गए हैं, जिसके लिए लोग ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निगम की ओर से पांच तरह के स्पेशल टूर पैकेज बनाए गए हैं, जिनके मूल्य और सुविधाएं अलग अलग हैं। इसमें खाना पीना, होटल, परिवहन, पंडित और पूजन सामग्री का खर्च सभी चीजें शामिल है। इसके लिए लोगों को अलग से कोई खर्च देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं इस बार निगम के द्वारा लोगों को ई Pind Daan पैकेज की भी सुविधा दी जा रही है, जिसका शुल्क बीस हजार चार सौ छिहत्तर रुपए निर्धारित किया गया है। इसके तहत विष्णुपद मंदिर, अक्षय वट और फल्गु नदी में Pind Daan कराया जाएगा। वहीं मंत्रोच्चार, दान दक्षिणा एवं पूजा सामग्री विधि विधान का पूरा वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ पेनड्राइव तैयार कर पंडा के द्वारा उपलब्ध करवाया जाएगा। बता दें कि इसका संपर्क नंबर आठ पाँच चार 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 एक आठ चार शून्य आठ है। पॉलिटेक्निक कॉलेजों में दाखिला नहीं ले सके स्टूडेंट्स के पास एक और मौका। अगर आप भी उन विद्यार्थियों में से हैं जो Bihar पॉलिटेक्निक कॉलेजों में दाखिला लेना चाहते हैं लेकिन दाखिला ले नहीं पाए हैं तो आपके पास सुनहरा अवसर है। दरअसल प्रदेश के सरकारी और प्राइवेट पॉलिटेक्निक कॉलेजों में बड़ी संख्या में सीटें खाली हैं। ऐसे में अब इन खाली सीटों में नामांकन की प्रक्रिया मॉप अप राउंड के द्वारा की जाएगी, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, जो कि सात सितंबर तक जारी रहेगी। ऐसे में पॉलिटेक्निक कॉलेजों में दाखिला न ले पाने वाले विद्यार्थी सात सितंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, जिसके बाद मॉप अप राउंड काउंसलिंग का सीट आवंटन रिजल्ट तेरह सितंबर को जारी किया जाएगा और चौदह पंद्रह सितंबर को आवंटित सीटों पर विद्यार्थियों का दाखिला लिया जाएगा। बता दें कि इस बात की जानकारी बीसीई सीईबी यानी कि Bihar combined entrance examination board के द्वारा दी गई है।
Jal Jeevan Hariyali Yojana में मदद करेगा नाबार्ड। Bihar के नौ जिलों की जल जीवन हरियाली योजनाओं को लेकर नाबार्ड की ओर से मदद की जाएगी, इसके लिए सहमति दे दी गई है। लेकिन आपको बता दें कि इन योजनाओं का चयन विभिन्न चरणों में किया जाएगा और अलग अलग जिलों के लिए अलग अलग योजना चयनित की जाएगी। मालूम हो कि जिन नौ जिलों में नाबार्ड की मदद से इन योजनाओं को चलाया जाने वाला है, उनमें patna, अररिया, गया, kaimur, rohtas, बांका, बेगूसराय, nalanda और madhubani के नाम शामिल है। इसके लिए पैंतीस करोड़ रुपए की मदद पर सहमति बनी है और अब तक इसके लिए लगभग चौदह करोड़ रुपए जारी भी कर दिए गए हैं। बता दें कि इस योजना के तहत आहर पइन, तालाब, पोखर का जीर्णोद्धार व सिंचाई से जुड़े कार्य किए जाते हैं। मालूम हो कि इन योजनाओं पर इसी साल काम होना है। शराब तस्करी का अजब गजब मामला आया सामने। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, ऐसे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए जुगाड़ का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला गोपालगंज के विश्वम भरतपुर थाना क्षेत्र के रमजीता गाँव के पास का है, जहाँ पुलिस के द्वारा वाहन जाँच के दौरान दो बाइक सवार के शरीर में टेप से चिपका देसी शराब और डिक्की में रखी देसी शराब की टेट्रा पैक बरामद की गई। फिलहाल उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा दोनों तस्कर को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसकी पहचान मिथुन रावत और चंद्रिका रावत के रूप में की गई है। बता दें कि इस दौरान कुल 240 पीस शराब का टेट्रा पैक बरामद किया गया है। शिक्षा विभाग अब विश्वविद्यालय मामलों पर नहीं लड़ेगा केस। इन दिनों शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच पत्र युद्ध जारी है। बता दें कि इसी कड़ी में विभाग की ओर से राजभवन को पत्र लिख राज्यपाल की स्पष्ट शक्तियों और राजभवन सचिवालय से फंड और विश्वविद्यालयों में चल रहे मुकदमों को लेकर स्थिति जानना चाह रही है। मालूम हो कि शिक्षा विभाग के सचिव बैद्यनाथ यादव के द्वारा पत्र लिखकर राजभवन से सीधा सवाल पूछते हुए कहा गया है कि विभाग अब राज्यपाल के स्पष्ट शक्तियों और अधिकारों के बारे में जानना चाहता है। इसके साथ ही विभाग विश्वविद्यालय मामला में यह भी जानना चाहता है कि किस एक्ट में कुलाधिपति को स्पष्ट शक्तियां प्रदान की गई है। विभाग जानना चाहता है कि किन अधिकारियों ने स्वायत्तता को प्रभावित किया और कैसे। पत्र में कहा गया है कि राजभवन को बताना चाहता हूं कि शिक्षा विभाग सालाना चार हजार करोड़ रुपए विश्वविद्यालयों पर खर्च करता है। शिक्षा विभाग हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में तीन हजार से अधिक मामलों का सामना कर रहा है। अगर राजभवन इतना ही उत्सुक है तो यह काम भी राजभवन करे। राजभवन सचिवालय को शिक्षा विभाग सलाह देता है कि अब सभी अदालती मामलों को राजभवन सीधे लड़े और खुद प्रत्येक केस में हस्तक्षेप याचिका खुद दायर करे। प्रदेश के अधिकांश जिलों में बारिश और वज्रपात की संभावना। पिछले कुछ दिनों तेज गर्मी और उमस से परेशान लोगों को गर्मी से राहत मिली है। Bihar में इन दिनों मानसून की रफ्तार धीमी पड़ गई है, लेकिन शनिवार की देर शाम प्रदेश के ज्यादातर जिलों में बारिश दर्ज की गई है। देर शाम हुई बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली। हालांकि मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि आज यानी कि रविवार को भी प्रदेश में बारिश होने की पूरी संभावना है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार तीन सितंबर को प्रदेश के अधिकांश जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं 4 सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य और दक्षिण पश्चिम, दक्षिण मध्य के जिलों में एक या दो स्थानों पर वज्रपात के साथ बारिश होने की पूरी संभावना जताई गई है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान प्रदेश में अगर बारिश होती है तो किसानों के साथ ही आम लोगों को भी काफी फायदा होने वाला है। patna Science College के प्रोफेसर भारतीय रसायनज्ञ परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्वाचित, munger विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति, patna विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति और मगध विश्वविद्यालय में रसायन शास्त्र के प्रोफेसर रहे और वर्तमान में इंडियन साइंस कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव प्रोफेसर रंजीत कुमार वर्मा भारतीय रसायनज्ञ परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। मालूम हो कि वर्ष दो हज़ार चौदह में इनका नाम फेराइट नैनो कणों के सरल निर्माण, खाद्य तेलों के ऑक्सीकरण सहित पदार्थों के तापीय विघटन कर उनके शोध के लिए उनका नाम विश्व के तीन सौ पचास शीर्ष थर्मल वैज्ञानिकों की सूची में दर्ज किया गया था। उन्हें गत वर्ष आगरा में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। मालूम हो कि उन्हें लंदन की रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री सहित देश विदेश की कई सोसाइटीज के द्वारा फेलोशिप से नवाजा गया। यह पहला ऐसा अवसर है जिसमें यह पद Bihar झारखंड के किसी प्रोफेसर और वैज्ञानिक को मिला है। केंद्र सरकार ने की वन नेशन वन इलेक्शन समिति की अधिसूचना जारी। बीते दिन केंद्र सरकार के द्वारा वन नेशन वन इलेक्शन को मूर्त रूप देने के लिए समिति की अधिसूचना जारी कर दी गई है, जिसमें कुल आठ सदस्यों को शामिल किया गया है। बता दें कि समिति में अध्यक्ष की जिम्मेदारी देश के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को सौंपी गई है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह, लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी, पूर्व नेता प्रतिपक्ष राज्यसभा गुलाम नबी आजाद, पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष एन के सिंह, पूर्व महासचिव लोकसभा डॉक्टर सुभाष सी कश्यप, वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे और former chief vigilance commissioner Sanjay Kothari का नाम शामिल है, जिन्हें सदस्य के रूप में चुना गया है। मालूम हो कि ऐसा पहली बार हुआ है कि इस तरह की प्रक्रिया में किसी पूर्व राष्ट्रपति को शामिल किया गया हो। सीट शेयरिंग को लेकर सीएम नीतीश का बड़ा बयान। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए सीट शेयरिंग को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि सीट शेयरिंग में कोई दिक्कत नहीं है, ये आपस की बात है। बहुत जल्द ही इंटरनली इस पर काम शुरू हो जाएंगे और करने के बाद आप लोगों को जानकारी दे दी जाएगी। उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी के जन्मदिवस पर दो अक्टूबर को पूरे देश में एक कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा ताकि हम लोग एकजुट होकर आगे बढ़ सके। उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक हो गया है, सभी चीजों पर बातचीत हो गई है, पांच कमेटियों का गठन भी कर दिया गया है। अलग अलग कार्यों के लिए किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ अच्छे से हो जाएगा और सही समय पर हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। Bihar में बदलाव को लेकर प्रशांत किशोर का बयान। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने Bihar में बदलाव की बात करते हुए कहा है कि Bihar की जनता का मूड अगर समझा जाए तो सूबे की जनता नया विकल्प चाहती है। हालांकि वो विकल्प कौन है अभी हाल फिलहाल में ये नहीं बताया जा सकता। Bihar में आप कहीं भी चले जाइए, लोग नीतीश कुमार और लालू यादव के बत्तीस सालों के शासन से इस हद तक झेल चुके हैं कि जनता का कहना है कि उन्हें नया विकल्प चाहिए। Bihar की जनता भाजपा और महागठबंधन दोनों दलों के अलायंस से त्रस्त है। Bihar में अगर सर्वे कराकर देखेंगे तो पचास प्रतिशत लोग एक नई विकल्प चाहते हैं।
लेकिन वो विकल्प कौन होगा और कैसा होगा, इस पर व्यापक स्तर पर सकारात्मक बहस जरूर होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि Bihar की जनता यहाँ के तीनों दलों से विमुख हो चुकी है, क्योंकि पिछले दस वर्षों में यहाँ के लोगों को किसी भी स्तर पर तरक्की नहीं हुई है और Bihar सभी मानकों पर, चाहे शिक्षा, रोजगार और आर्थिक विकास में से किसी पर भी प्रगति नहीं कर पाया है और आज भी देश का सबसे गरीब राज्य है। सरकार से मिली जमीन का जायजा लेने रथ पर सवार होकर आरजेडी ऑफिस पहुंचे लालू। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपने रथ पर सवार होकर अचानक आरजेडी के प्रदेश कार्यालय पहुंचे। ऐसे में उन्हें अचानक से देखकर कार्यालय में मौजूद पार्टी के अन्य नेता और कार्यकर्ता हैरत में पड़ गए। बता दें कि लालू यादव आरजेडी कार्यालय उस जमीन का जायजा लेने पहुंचे थे जो उन्हें सरकार के द्वारा आरजेडी कार्यालय को विस्तार करने के लिए दिया गया है, जिसकी मांग Bihar सरकार से पिछले दो सालों से की जा रही थी। वहीं अब बहुत जल्द ही आरजेडी कार्यालय का विस्तार हो जाएगा और फिर आरजेडी कार्यालय भी जेडीयू और बीजेपी कार्यालय की तरह बड़ा हो जाएगा। मालूम हो कि पिछले दिनों Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी उस जमीन का जायजा लेने पहुंचे थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। नेल्सन मंडेला द्वारा गुटनिरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन में उन्नीस सौ अंठानवे में कश्मीर का मुद्दा उठाए जाने पर प्रधानमंत्री वाजपेयी ने कड़ी आपत्ति व्यक्त की। राजेंद्र कुमार पचौरी को 2008 में संयुक्त राष्ट्र की संस्था जलवायु परिवर्तन के अंतर सरकारी पैनल का पुनः प्रमुख चुना गया। भारतीय राजनीतिज्ञ, लेखक, पत्रकार और स्वतंत्रता सेनानी कमलापति त्रिपाठी का जन्म 1905 को हुआ था। भारतीय सिनेमा में हिंदी और बांग्ला फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता उत्तम कुमार का जन्म 1926 को हुआ था। हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध संगीतकार जोड़ी लक्ष्मीकांत प्यारेलाल में से एक प्यारेलाल का जन्म 1940 को हुआ था। विश्व प्रसिद्ध रहस्यवादी और भारतीय मूल के योगी जग्गी वासुदेव का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी राहुल साघवी का जन्म उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था। भारतीय फिल्म अभिनेता विवेक ओबराय का जन्म उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था। भारत की प्रसिद्ध महिला पहलवान साक्षी मलिक का जन्म उन्नीस सौ बिरानवे को हुआ था। सुप्रसिद्ध तबला वादक किशन महाराज का जन्म उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। वेलकम में आज हम बात करेंगे सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी website H T T P colon slash slash S A M A G R A S H I K S H A dot O R G Sarva Shiksha Abhiyan की आधिकारिक वेबसाइट होने का दावा कर रही है और रोजगार के अवसर प्रदान कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट भारत सरकार से संबद्ध नहीं है। आधिकारिक website H T T P S colon slash slash S A M A G R A dot E D U C A T I O N dot G O V dot in है।
इंस्टाग्राम पर क्रिएटर्स इस तरह कर सकेंगे स्टोरीज को और support. Photo sharing social media platform Instagram एक नए फीचर पर काम कर रहा है। इससे कंटेंट क्रिएटर अपनी स्टोरीज पर कमेंट को हाईलाइट कर सकेंगे। कंपनी इस फीचर पर टेस्टिंग कर रही है। इंस्टाग्राम के प्रमुख एडम मोसेरी ने आईजी अपडेट्स चैनल पर एक पोस्ट में कहा है कि हम क्रिएटर्स के लिए दिलचस्प कमेंट्स को हाईलाइट करना आसान बनाना चाहते हैं। आई ए एन एस ने खबर के मुताबिक मोसेरी आगे कहते हैं कि हम पब्लिक अकाउंट्स के लिए किसी भी पब्लिक फीड पोस्ट या रील से कमेंट को उनकी स्टोरीज में शेयर करने की क्षमता का ट्रायल कर रहे हैं। खबर के मुताबिक कहा गया है कि इस फीचर के ट्रायल या टेस्टिंग में हिस्सा लेने वाले प्रोड्यूसर किसी कमेंट को स्वाइप कर ऐड टू स्टोरी आइकन पर टैप करके उसे हाईलाइट कर सकते हैं। स्टोरीज फीड में कमेंट रियल पोस्ट के साथ दिखाई देगी। हालांकि मोसेरी ने फीचर के पब्लिक रोल आउट या ट्रायल के आकार के बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। इंस्टाग्राम एक ऐसा फीचर पर काम कर रहा है जो यूजर्स को ऑडियो नोट्स बनाने की सुविधा उपलब्ध होगी। आदित्य एल एक स्पेसक्राफ्ट को लेकर पीएम मोदी ने इसरो को दी बधाई। बीते दिन सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर इसरो के द्वारा श्री हरिकोटा स्पेस सेंटर से भारत के पहले सूर्य मिशन आदित्य एल एक को लॉन्च कर दिया गया है। ऐसे में अब यह अंतरिक्ष यान 15 लाख किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद पृथ्वी एवं सूर्य के बीच स्थित लैग्रेंज पॉइंट पर पहुंचेगा और फिर वहीं से सूर्य का अध्ययन करेगा। बता दें कि यह अपने साथ सात पोलेट लेकर गया है। मालूम हो कि सूर्य के ऑब्जर्वेशन के लिए इसरो द्वारा लॉन्च किया जाने वाला पहला समर्पित भारतीय अंतरिक्ष मिशन को भारतीय वेधशाला P S L V C सत्तावन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया। वहीं अब इसरो की इस उपलब्धि पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसरो को बधाई देते हुए कहा गया है कि चंद्रयान तीन की सफलता के बाद भारत ने अपनी अंतरिक्ष यात्रा जारी रखी है। हमारे वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को बधाई। इसरो भारत के पहले सौर मिशन आदित्य एल एक के सफल प्रक्षेपण के लिए संपूर्ण मानवता के कल्याण के लिए ब्रह्मांड की बेहतर समझ विकसित करने के लिए हमारे अथक वैज्ञानिक प्रयास जारी रहेंगे। बता दें कि नरेंद्र मोदी के द्वारा यह बधाई ट्वीट कर दी गई है। सनी देओल की गदर दो के हिट होने की वजह बताई अनुराग कश्यप ने। सनी देओल की फिल्म गदर दो अब तक 450 करोड़ से ज्यादा की बिजनेस कर चुकी है। ऐसे में इस फिल्म के हिट होने का कारण निर्माता अनुराग कश्यप द्वारा बताया गया है। उन्होंने कहा कि अब तक उन्होंने गदर दो नहीं देखी है, लेकिन उन्हें पता है कि इस फिल्म को कितनी बड़ी सफलता क्यों मिली है। उन्होंने कहा कि मैंने न गदर दो देखी, न ओ एम जी दो और न ही ड्रीम गर्ल दो, क्योंकि मैं अभी थोड़ा व्यस्त हूँ, लेकिन मैं समय निकालूंगा और जाकर उनसे जरूर मिलूंगा। मुझे लगता है कि गदर दो की मार्केटिंग बहुत बढ़िया की गई थी और साथ ही इस फिल्म में बहुत पुरानी यादें भी हैं। गदर दो की पूरी मार्केटिंग गदर एक थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल गदर दो तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म बन गई है।
सीबीएसई स्कूल कैंपस में सिंगल यूज प्लास्टिक होगा बैन। सीबीएसई के द्वारा स्वच्छता, साफ सफाई और स्वच्छता अभियान को देखते हुए यह फैसला लिया गया है कि अब स्कूलों के परिसर में सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। सभी प्रकार के वेस्ट मटेरियल को स्कूल परिसर से पूरी तरह से हटा दिया जाएगा और उसका निपटान किया जाएगा। दरअसल 1 सितंबर से स्वच्छता पखवाड़ा की शुरुआत हुई है जो कि 15 सितंबर तक चलने वाली है। ऐसे में सीबीएसई के द्वारा स्कूलों को यह निर्देश दिया गया है कि इस दौरान स्कूलों में छात्रों और शिक्षकों के द्वारा स्वच्छता शपथ भी लिया जाएगा। वहीं स्कूलों में स्वच्छता और हाइजीन पर निबंध, नारा, कविता, लेखन, पेंटिंग, क्विज आदि जैसी प्रतियोगिताएं भी छात्रों के लिए आयोजित की जा सकती हैं। मालूम हो कि इन एक्टिविटी की एक संक्षिप्त रिपोर्ट स्कूल द्वारा 3-4 फोटो के साथ 19 दिसंबर 2023 से पहले स्क्रीन पर दिखाए गए लिंक पर अपलोड करने होंगे। हम प्रतिदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में जी बीस वन स्वास्थ्य कार्यशाला का उद्घाटन कहाँ में किया गया है? Option A Srinagar, option B Lucknow, option C Allahabad, option D Bengaluru. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बेंगलुरु। अगला सवाल, हाल ही में किस दिन को राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए 30 अगस्त, ऑप्शन बी 1 अगस्त, ऑप्शन सी 5 सितंबर, ऑप्शन डी 8 अक्टूबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 30 अगस्त। अगला सवाल, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा में दुनिया की पहली 100% एथेनॉल कार लॉन्च की है? Option A Srinagar, option B Lucknow, option C New Delhi, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नई दिल्ली। अगला सवाल, मीर कासिम ने कहां बंदूकों एवं तोपों के कारखाना की स्थापना की थी? Option A Patna, option B Bhagalpur, option C Munger, option D Buxar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी munger. अगला सवाल, Bihar में डेन व्यापारियों ने कहां व्यापारिक कोठी खोला? Option A Bhagalpur, option B Bettiah, option C Fatuha Bhal Godam, option D Patna city Nepali Kothi.
इसका सही उत्तर है option D Patna city Nepali Kothi. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, एच के शर्मा, गोनर शर्मा, भारती हरी, नुन्नू गोलू कुमार, मौसमी, नरेंद्र झा, उमेश ऋषिदेव, अर्जुन राम, अनवर करीम खान, प्रहलाद कुमार, अतीक खान, अभि कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद फहीम, राजकिशोर महतो, नरेश राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, वन नेशन वन इलेक्शन पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।